नमस्कार किसम भाई, आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, बारिश कैसे गिरती है? मानसुन क्या होता है? तुपान याने की साइक्लोन कैसे ताहर होते हैं? जिनसे अमारा बहुत सारा नुक्सान होता है? और अब साल बर कभी भी बारिश गिरने लगी तो ऐसा क्यों हो रहा है यह सब सवाल आपके मन में जरूर भटक रहे होंगे क्योंकि इन सवालों के कारण आपका बहुत सारा नुकसान होता है तो इनका जावब अगर आपको पता नहीं है और आप खीती कर रहे हो तो भाई आपका बहुत सारा नुकसान कल भी हो था और आज के विडियो की तो पहले हम यह जानेंगे कि बारिश के से गिरती तो बारिश गिरने का आपको तो 5 वीकर्षा में आपने कि दरब हमने जाने वाले हैं लेकिन हम एक basic concept पहले clear कर लेंगे कि आधि अभी हम बारिश के से गरती यह तो अच्ची तरगे से समझ लेका है अब हम मांसून के से आता है हमरे भारत देश में बांगलादेश में पाकिस्तान में नेपाल में हमारे इन सबी देशों को मांसून स समுदर की तरव से ही हमारी मांसून आ जाता है दो भाई कैसे आता है तो इस को ज्यादा क्रिटिकल नसमज़ाते हुए आपको साधी और सिंपल राओस्वाय में बाताने को जाओ तो मांसून यानी की हवाय ही होती है हवाय मतलब विंड होते है लिक नकिरत ह rozm तो आपके समुंदर से जमीन के ऊपर बादल कैसे आते हैं तो देखो बाई जब सुरज की रोश्णी जमीन पर और आपके समुंदर के पानी के ऊपर गिरती है तो समुंदर का पानी जितना गरम नहीं होता उतना ज्यादा गरम आपकी जमीन होती है तो इससे क्या होता है आप के जमीन के तरफ अगर हवाय चलने लगी तो हवाय के साथ साथ आपके बादल भी जमीन पर आचाते ही इसे ही हम मांसूं के ते मैंने बहुत सारा effort लगद आपको समझाने के लिए कि आपको किस तरह किसे समझाई तो मेरे इसलब से अभी मांसुन कहां से आता है कैसे आता है यह पता चल गया return मांसून कैसे जाता है यह भी आपको अच्छे समझाता हूँ जब आपके जब ठंड पड़ती है जब ठंड चालू होती है तब क्या होता है आपके जमीन का टेंपरेचर डाउन हो जाता है और तभी सुरज का मतलब समंदर की तुलना में आपके जमीन का टेंपरेचर डाउन होता है तब उल्टा हो जाता है आपके जमीन से आपके समंदर की तरब हुआ चल नी लगती और उसकी साथ ही आपके बादल भी उसके साथ रिटन की तरफ जाने लगते हैं तो इसी ही हम रिटन मांसुन भी कहते मेरे ही सबसे, आपको मांसून क्या ही यह तो समज आ गया होगा है कि तूपान बनते कहें से तो बभाई तूपान बनते कह 예से यह जानना बहुत ज़रुरिय secret ш finally नुकसान जादा जादा अंचण करने इंडीिंगार वह म minimizing हैं तो बाहर बाहर आपके तूपन कीरिव संट्री बहुत सरल है आपके पानी में यानि की समंदर में या पिर जमिन में जमिन के उपर एक पॉइंट बन जाता है यह आपका टेंपरिचर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है और वो ज़्यादा बढ़ जाने के कारण उसको सेंटर धर के आपके जो हवा है उसके बगल-बगल में घुमने लगती है और वो इतनी तेज गुमने लगती है कि वही पॉइंट एक बड़ा रूप धारंग कर लेता है जिसे हम तुफान कहते हैं तो अगर आपको यह जानकर ह अच्छी लगी है अभी एक पॉइंट बाकी है तो आपको अभी जानकर इस लगी हो तो बाई एक लाइक तो बना दीजिए जिससे आपके लाइक सब मिलकर इस वीडियो के लाइक अगर 10,000 लाइक हो जाते तो मैं आपके लिए ऐसी भी आदबूत जानकर यह आगे भी लात बारिश का मोसम बहुत ही आच्छा रहता था बारिश के सिजन में बारिश के सिजन में ठंड पड़ती थी और गर्मियों के सिजन में गर्मी लगती थी लेकिन जैसे आपके 2005 तक जैसे ज्ञादा जंगलों की प्लाउज पड़ने लगा और उसी के परणाम स्वरूप हमारा मे मेरे को याद आ रहा है 2007 के करिब करिब आपका फायान नामक तुफान आया था और जब से फायान नामक तुफान आया है तब से इससे समझ लिया होगा उस प्रक्रिया को और यह जो सालवर बारिश गिरती यह भी आपके ग्लोबल वार्मिंग के कारण बनती है क्योंकि जो टेंपरिचर कम होना चाहिए ज्ञादा होना चाहिए यह आपके नेचर के उपर डिपेंट था वहां पर हमने क्या जंगल काड़ जिसके कारण गर्मिया गर्मी हो गई या फिर ठंड का जो प्रदेश उसका टेंपरेचर मेंटेन ना होने के कारण उनका जो साइकल वह बिगड़ गया जैसे कि पहले बारिश आती थी तो पहली मांसुन की जो बारिश होती वह केरल में होती तो अभी आईसओ कुछ नहीं हो रहें लागर आये मुंबई में अगर बारिश आती है तो हमारे पार अरश्र में काम जाता था लेकिन अभी मुंबई में आ जाती है तो वह आ झालत की तरफ चली जाती है तो इतने सारे दिक्कत एब यह चलने लगें आप चाहो तो उसका भी फाइदा उठा सकते हो तो उसके लिए आपको इस वीडियो के उपर क्लिक करके वह आला वीडियो देखना पड़ेगा मिलते हैं आगले वीडियो में जै जावान जै किसान